क्यों आज तक S.S. राजमॉली की एक भी फिल्म फ्लॉप नहीं हुई? कौन से फ्रीडम फाइटर की कहानी दिखाई जाएगी फिल्म में? हेलो फेंज मैं शूती और आप देख रहे हैं आपका अपना फेवरेट चैनल बॉलिग्रेड स्टूडियोज हमारे इंडियन सिनिमा के सूपर स्टार डारेक्टर अगर कोई है तो वो है S.S. राजमॉली सर जिनकी आज तक एक भी फिल्म फ्लॉप नहीं हुई है उनकी सारे ही फिल्मों ने हिट से लेकर सूपर हिट का ही टैग हासल किया है लेकिन ऐसा कैसे? क्या है राजमॉली का सीक्रेट मंद्रा? तो सबसे पहले तो राजमॉली सर की हर फिल्म की स्टोरी काफी एफेक्टिव और ओडियंस को जोड़े रखने वाली होती है वो अपनी फिल्म के सभी कैरेक्टर्स को एक समान इंपोर्टेंस देते हैं और उनके हर एक किरदार की बैक्स्टोरी काफी दिल्चस्प होती है उसके साथ ही राजमॉली अपनी इमाजिनेशन को रामायड और महाभारत के किरदारों और किसों के साथ जोडने की कोशिश करते हैं साथ ही जिस एक्टर के लिए जो रोल डिजाइन करते हैं वो उस पर परफेक्ट फिट बैटता है जैसे कि प्रभास के लिए बाहु बली, राम चरन के लिए राम, एंटियार के लिए भी साथी राजमॉली क्वांटिटी में नहीं बलकि क्वालिटी में विश्वास रखते हैं भले ही उन्हें एक फिल्म बनाने में तीन से चार साल का वक्त लग जाए पर जब तक वे अपनी फिल्म से सेटिस्वाइड नहीं होते, उसमें चेंजिस करते रहते हैं साथी राजमॉली को सेट्स पर मैट्स के टीचर के साथ कंपेर किया जाता है क्योंकि वो काफी स्ट्रिक्ट रहते हैं तो ये हैं हमारे सूपर डारेक्टर राजमॉली की खास बाते जो हैं तो नॉर्मल लेकिन वे उसे अपनी लाइफ लेसंस की तरफ फॉलो करते हैं आरारार पार्ट टू के लिए हम सब काफी एक्साइटेड है और सभी फैंस का इकी सवाल है कि इस बार कौन से फ्रीडम फाइटर के बारे में बताया जाने वाला है तो आरारार की टाइम लाइन के हिसाब से ये फिल्म 1930s के एरा में होगी और इस दोरान हमारे देश में आजादी की लडाई ने काफी जोर पकड़ा था और सभी इसमें हिसा ले रहे थे यहां तक बच्चों ने भी हिसा लिया था साथी 1938 में हमारे देश के सबसे यंगेस्ट फ्रीडम फाइटर बाजी राउत पर अंग्रेजों ने गोली चलाई और हमारा ये अंसंग हीरो सिर्फ 12 साल के उम्र में ही शहीत हो गया बाजी राउत को दे बोट मैन के नाम से भी जाना जाता है बाजी राउत प्रजा मंडल की बानर सीना का सिपाही था जो ब्रामनी नदी पर बोट से अपने गाउं की सुरक्षा कर रहा था और उसका काम था नदी पार कर अंग्रेजों को गाउं में ना आने दे रहा क्योंकि उसके गाउं के क्रामतिकारी एक बड़ा हमला तैयार कर रहे थे इसलिए बाजी राउत बोट लेकर पूरी तरह पहरा दे रहा था और जब अंग्रेज वहां आये और उड़ों ने उससे बोट को हटाने के लिए कहा तो बाजी राउत अपनी बात पर डटा रहा और उन अंग्रेजों को मना कर दिया आखिर में जब वो नहीं माना तब अंग्रेजों ने उसे गोली मार दी इस चोटे बच्चे ने खुद पर गोली तो ले ली लेकिन अंग्रेजों को अपने गाउं में नहीं घुसने दिया और उसके साथ उसके दो दोस्त लक्षमन मलिक और फागू साहू को भी अंग्रेजों ने गोली मार दी इस क्रामतिकारी की कहानी को आरारार पार्ट टू में एड किया जा सकता है क्योंकि ये उस टाइम लाइन से मैच भी करता है और साथ ही इस छोटे से क्रामतिकारी की कहानी को दुनिया के सामने लाना तो बनता ही है तो आपका इस पर क्या कहना है अपनी राय हमें बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना दिल्कुल न भूलिए और मुझे यानी शुरूती को दीजे जाज़त नमस्कार